Hello friends, welcome back to again of my YouTube channel Seekh Kar Sikhate Raho. मैं आपके साथ हूँ बरखा। आज की वीडियो में हम क्लास सिक्स सब्जेक्ट विज्ञान की वर्कशीट नंबर थर्टी को रिवाइज़ करेंगे। आज की जो डेट है वो है twenty nine October two thousand twenty one. तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज के टॉपिक वो है पौधों को जानिए, ठीक है। तो आपको ये डायग्राम दे रखा है। इस डायग्राम में हम थोड़ा नीचे से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है हमारा जल अवशोषण। जल अवशोषण यानी जो जड़ है वो पानी को अवशोषण यानी अवशोषित कर लेती हैं, सोख लेती हैं, ठीक है। उसके बाद लिखा है रसारोहण। रसारोहण यानी जो पत्ते हैं वो नमी को भी सोख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक एरो दिखाया गया है, पत्तियों में से जल का वाष्प के रूप में निष्कासन, ठीक है। यानी जो वातावरण है, वातावरण के अंदर जो एनवायरनमेंट है उसके अंदर जो पत्तियाँ जो मौजूद हैं, पत्तियों में जो अभी जो जड़ से जो जल सोखा था वो जल खुद निकल जाएगा भाप के रूप में, ठीक है। वाष्प यानी भाप के रूप में वो वातावरण में खुद चला जाएगा, हवा में चला जाएगा, ठीक है। तो इसका इसको कहते हैं हम वाष्प उत्सर्जन कहते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा लिखा है पानी ज़मीन पर गिरता है और पौधों की जड़ों द्वारा अवशोषित हो जाता है। यहाँ से पानी तने और पत्तियों तक जाता है। यह पानी वाष्प में परिवर्तित होकर पत्तियों से वाष्प के रूप में वातावरण में चला जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है वाष्प उत्सर्जन क्या है, ठीक है। यह प्रक्रिया जिसमें पौधे के वायवीय भागों से पानी या जल की बूंदों का वाष्प के रूप में ह्रास यानी नुकसान होता है। पत्ती में उपस्थित स्टोमेटा, पत्ती में उपस्थित स्टोमेटा, पत्ती में उपस्थित स्टोमेटा द्वारा जल वाष्प वातावरण में बाहर निकालती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन दे रखे हैं जिसमें लिखा है कि ये डायग्राम है, यह चित्र को देखिए और उत्तर लिखिए, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन ये है पत्तियाँ क्या कार्य करती हैं, तो इसके तीन हमारे पॉइंट है। फर्स्ट है पत्ती के जरिए से पौधों में से जल वाष्प होता है, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा, ठीक है। सेकंड पॉइंट है हमारा पत्ती में क्लोरोफिल नामक हरा वर्णक होता है। थर्ड पॉइंट है हमारा पत्तियों सूर्य के प्रकाश, पानी व कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में पौधों के लिए भोजन बनाती हैं, ठीक है। ये पत्ती के कार्य हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा पौधे भोजन कैसे बनाते हैं। पौधे अपना भोजन पत्तियों में बनाते हैं क्योंकि वे अपना भोजन मिट्टी या पानी से नहीं ले पाते। पत्तियां पौधों में भोजन बनाती हैं क्योंकि वे हरी होती हैं। पत्ती में क्लोरोफिल नामक हरा वर्णक होता है। पत्ती सूर्य के प्रकाश, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती है। पौधों द्वारा भोजन बनाने की इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं।
सत्य व असत्य को चिन्हित कीजिए। फर्स्ट है हमारा, भोजन को एक पौधे बनाने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है? नहीं, ये क्वेश्चन गलत है, ये ये जो वाक्य है ये पूरा गलत है। बी है हमारा, पौधों को मिट्टी से भोजन मिलता है? नहीं, ठीक है। सी है हमारा, पौधे अपने हरी पत्तियों में भोजन बनाते हैं? यस। डी है हमारा, प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है? यस। लास्ट पॉइंट है हमारा, पौधे को सूर्य से भोजन मिलता है? यस। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.